गलत आरोंपों को लेकर चिंते तना रहें बल्कि उनका सामना करें याद रखिए समय का ग्रेहन तो चांद और सूरज भी जेल लेते हैं तो हम तो मनुश्य हैं नमश्कार मैं हूँ मोहित कमल श्रिमाली आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल में और आज का राशीफल यानि की एक नवंबर के इस विशेश एपिसोड में साथ ही आप सबी को बढ़ाई और शुब कामना देना चाहूंगा जिनका आज जनम दिवस है मैरिज इनवस्री है या कोई विशेश यादगार दिन है तो आईए सबसे पहले बात करते हैं आज के पंचांग की आज तारीक एक नवंबर दो हजार बाईस है और दिन मंगलवार का है आज के विशेश उपाय में शुरी कृष्ण ने बिना मांगे दुरापदी की सहायता क्यों नहीं की ये इस एपिसोड के अंत में बतलाऊंगा और इसी के साथ में एक विशेश जानकारी दे देता हूँ जैसे कि आप सब जानते हैं यूट्यूब पर अभी रीसिंक्ली हमने शॉट्स आप सब को देने शुरू किये हैं वैसे ही लाइव भी आने का बहुती जल हम प्रबंद कर रहे हैं क्योंकि लाइव अभी तक जो सिचुएशन है या फिर जिस तरीके से लाइव आया जाता है हमें अभी तक मालुम था नहीं पर आने वाले हैं तो ऐसे में आपके कोई भी सवाल है तो उसको इन नंबर्स पर अब भेज सकते हैं और वहीं पर अब मौज अप हुई या जोश अप हुई चेंगारी अप हुई और इसी के साथ में इंस्टाग्राम हर सोशल प्लाटवर्म पर हम आपके लिए उपलब्ध हो गए हैं जहां पर भी आप चाहते हैं आप आ करके फॉलो करके कंटेंट नया देख सकते हैं क्योंकि हर जगे कुछ ना कुछ नया जरूर होगा ऐसे में आप सभी से बस यही कामना है कि आप हमारा सपोर्ट करें और हमें मोटिवेट करें अब बात करते हैं पंचांकी समवत 2089 यान की 2079 का कार्थिक शुकल पक्ष चल रहा है अश्ट मीतिती रहे की रात के 11 बच के 4 मिनिट तक जसके बाद में नव मीतिती आरंभ होगी श्रवन नक्षत्र रहने वाला है पूरे दिन और कल याने की 2 नवंबर को रात के समय में दो बच करके 52 मिनिट पर धनिष्ठा नक्षत्र आरंभ होगा वहीं पर मकर राशी का आज के दिन चंद्रमा रहने वाले है वैसे में राहुकाल का समय दो पहर के 3 बचे से लेके 4 बचे तक है शुब चौगड या महरत वहीं पर आज के दिन आपको सिर्फ एक बार ही मिलेगा जो है सुबह के ग्यारा बच के 20 मिनट से दो बच के 20 मिनट तक आज यात्रा अगर आप करने वाले हैं कोई स्पेशल परपिस के साथ में निकल रहे हैं कहीं लंबी यात्रा के ले निकल रहे हैं तो डक्षण और पश्च्चम दिशा में शानदार आपको प्रभाव देखने को मिलेगा जो भी आप काम कर रहे हैं उसमें सफलता जरूर मिलेगी पर उत्तर और वाईवे दिशा यानि की नौर्थ वेस्ट दिशा में जाना चाते हैं तो ऐसे में सुभे सुभे गुड़ खा करके याद फिर अगर चाये आप कुछ भी लीते हैं तो उसमें हलका सा छोटा सा गुड़ का दाना मिला करके फिर अपना दिन शुरू कीजेगा फिर ऐसी कोई भी आतराब शुरू कीजेगा फिर बात आती है आज के दिन सुर्योदय कालीन कुंडली में शुभ ग्रह योगों की तो आशरे योग, शश महापुरुष योग, कल्द्रूम योग, केंद्रूम भंग योग, वसुमती योग, नीज भंग राज योग और केंद्र त्रिकोन राज योग का आज के दिन आप सभी को साथ मिल रहा है ऐसे में, ये बात तो निश्चित है कि आज के दिन शांदार बीतने वाला है उन लोगों के लिए जिन के लिए आगे मैं राशी फिल बता रहा हूँ पर जैसे कि मान लीजे, ये तो सिर्फ राशी पर ही हम बात करते हैं राशी मन का कारक कहा जाता है पर एक अकेला ग्रहतो है नहीं तो ऐसे में, आप जब तक अपनी स्वयम की कुंडली देखते नहीं है समझते नहीं है तब तक आप solution भी exact नहीं निकाल सकते जैसे कि मैं यहाँ पर बताता हूँ कई लोगों के लिए accurate बैठती है predictions क्योंकि उनकी कुंडली जो यहाँ पर मैं आपको कुंडली बताता हूँ उसके साथ में match करती है पर कई ऐसे भी लोग होते हैं जा रही है वो उनके उपर एकदम भी सटिक नहीं बैठ पाती ऐसे में उनकी नाराजगी बोलिए या उनकी चिंता बोलिए एकदम वाजब है सही है कि मैं जो prediction कर रहा हूँ वो उनके सही नहीं हो पारे क्योंकि जो मैं यहाँ पे कुंडली आपके साथ में बात कर रहा हूँ वो कुंडली उनकी है ही नहीं पर अगर आप स्वहम की कुंडली दिखवाना चाहते हैं आप चाहते हैं कि बाकी सब लोग जस तरीके से comment करते हैं आपने जो बताया है वैसा आज exactly मेरे साथ में हुआ और इतना ही accurate prediction आप खुद के लिए भी चाहते हैं तो ऐसे में सिर्फ एक दिन नहीं, एक साल नहीं, दस साल नहीं आपकी पूरी जिंदगी का लेखा जोका जिसे बोलते हैं वो आपके सामने रख दूँगा बस बात इतनी सी है, इस नंबर पे कॉल करके appointment लेने की जरूरत है अब बात करते हैं लाक रुपे की जैसे कि आप सब जानते हैं बहुत समय बाद फिर से ये segment शुरू किया गया है क्योंकि आप सब यही बोलते थे कि शुरू में जो राशी फल आता था वो बहुत अच्छा लगता था तो ऐसे मिलाक रुपे की बात फिर से शुरू की गई है अब आज के दिन मिलाक रुपे की बात में हम बात करने वाले हैं महाभारत की महाभारत को पांचवे वेद का दर्जा दिया गया है प्रतियेक भारतिये को इसे पढ़ना चाहिए और ऐसा क्यों है इसमें वो सब कुछ है जो मानव जीवन में घटत होता है जो आपके और मेरे साथ में हर रोज देखने को मिलता है या तफिर ऐसी कोई चीज जो हो सकती है पर हमें समझ नहीं आती इसमें वो सब कुछ है जो धरम और राजनीती में होता है इसमें वो भी है जो आध्यात्मिक मार्ग में घटित होता है एक और इसमें रिष्टे को लेकर अपनत्व है तो दूसरी और खून के रिष्टे को भी तार-तार कर देने वाली असमवेदन शील घटना है दरसल महाभारत में जीवन, धरम, राजनीती, समाज, देश, ज्यान, विज्यान सभी विश्यों से जुड़ा हुआ एक पार्ट है महाभारत एक ऐसा पार्ट है जो हमें जीवन जीने का सबसे उत्तम शृष्ट मार्ग बताता है महाभारत की शिक्षा हर काल में प्रासंगिक रही है और महाभारत को पढ़ने के बाद इस से हमें जो शिक्षा या सबक मिलता है उसे याद रखना सबसे ज़्यादा जरूरी है और महाभारत आज तक जिसने भी पढ़ी है सब की एक ही बात बोलनी है कि मैं आज से श्री कृष्ण का भक्त हो गया हूँ तो आप भी एक बार महा भारत पढ़के जरूर देखें आई अब बात करते हैं आज के राशी फलके और सबसे पहले बात करूँगा मेश राशी की तो मेश राशी के लिए राशी भाव से 10th हाउज में चंद्रमा है वहीं पे संपत्तारा का साथ और श्टगवरग में भी शांदार 23 डॉट मिल रहे है ओवराल सिच्वेशन आपके लिए 100% पॉस्टिव भी बन रही है और ऐसे समय में खास तोर पर जो भी नौकरी करने वाला इंसान है आज थोड़ा सब्र रखे थोड़ा पेशिंस रखे थोड़ा धैरी रखे आपकी जगह जहां पे आप काम करते हैं वापे कोई बदलाव देखने को मिल रहा है कोई गरम होतावा नजर आ रहा है तो उसके बीच में ना पड़े जो भी चीज ये सिचुएशन बन रही है ये आपके लिए कहीं न कहीं पे एक अवसर बन सकता है आज के दिन जो व्यापारी वर्क का इंसान है जो खुद का बिजनिस करता है जो भी स्वाइम का मालिक है सफलता तो आज के दिन मेश राशी को मिलनी ही है पर ऐसे में व्यापारी वर्क का इंसान आज के दिन अपने काम में ज्यादा फोकस करेगा नए-ने तरीके ढूंडेगा नए-ने प्लाटफॉर्म्स उसे मालूम चलेंगे और कहीं न कहीं पे ये बोला जाएगा कि अपने क्लाइंट्स के साथ में अपने जो कस्टमर्स हैं उनके साथ में बहुती अच्छी बॉंडिंग बना लेगा यानि कि कहीं बार जब आप दुकान पर जाते है खास तोर पर महिलाएं जब जाती है साड़ी की दुकान पर तब क्या होता है सामने वाला भाबी जी दीदी ये सब कहे करके आपको पकारता है और उसके साथ में अचानक आपका एक बॉंड बन जाता है कि ये तो मेरा भाई है ऐसी कही नहीं पर फीलिंग ज़रूर देखने को मिलती है और ऐसी फीलिंग जब हर इंसान अपने बिजनस में लेकर के आ जाएगा तो अपने क्लाइंट्स के साथ में एक बॉंड जो है रिष्टा है वो शेर करने को मिलता है जिससे वो customer कभी कहीं और नहीं जाता यही चीज आज के दिन आपके लिए बहुत अच्छी थाबित हो सकती है घर परिवार का भी support पूरा मिलेगा अपने life partner से आज खास तोर पर आपको support जादा देखने को मिलेगा प्यार भी जादा देखने को मिलेगा और आपके कोई परेशानी है उनके साथ में आप शेयर करके देखिए आपको एक out of the box कोई response मिल सकता है कोई ऐसी thinking मिल सकती है जो आपकी problem solve कर दे शुबरंग रहेगा आपके लिए brown color शुबंग रहेगा नबतरी अब बात करते हैं व्रशब राशी की व्रशब राशी के लिए 9,000 का चंद्रमा है मित्र तारा का साथ और अश्ठक वर्ग में 21 dots overall situation यहाँ पे आपके लिए 73% तक यहाँ पे support की बन रही है यहाँ पे इस बात का ध्यान दीजिएगा support की बन रही है कि negativity आपको क्या face करनी है health में परेशानी अपने माता जी या फिर अपनी सास की जो health है उसको लेकर के भी आप चंत्रत रहेंगे वहीं पे स्वैम गलत decisions लेने के लिए बहुत ही आमादा रहेंगे यानि कि बहुत ही हड़ बड़ाट में रहेंगे कि कैसे मैं इस चीज को सही करूँ और सही की जगे हाथ से गलत ही हो सकती है ऐसे में मन अशान्त रहना अपने बच्चों से मदवेद हो जाना घर के अंदर जो बड़े बुजर्ग है उनके उपर कही न कहीं पे बहुत जादा जोर से चिला देना या फिर इरिटेट होकर के कुछ बोल देना जिससे बॉंडिंग जो है घर की या फिर जो हिरार्की बूली जाती है उसमें आपको परिशानी देखने को मिल सकती है पर अब बात आती है 73% सपोर्ट की 73% सपोर्ट का मतलब यह है कि जो भी आप काम करने वाले हैं उसके अंदर अगर राय ले करके चलेंगे लोगों की घर के अंदर जो बड़े बुजर्ग है उन सबी की बाते मानते हुए चलेंगे तो आपको सकसे जरूर मिलेगी व्यापारी वर्का जो भी इंसान है competition आज के दिन उसको परिशान नहीं करेगा जतना वो स्वैम को परिशान कर सकता है negative thinking करके गलत चीज़ों के बारे में सोच करके या तफिर सामने जो अलरी काम है उसको छोड़के दूसरे कामों में स्वैम को व्यस्त करने की कोशिश कर ले तो बेकार के कामों से बेकार के लोगों से परिशान होना पड़ सकता है यहाँ पर इन चीज़ों से सावधानी आपको बरतने की ज़रूत है और यहीं पर 73% जो आपको सपोर्ट है वो काम आने बाला है यानि कि अगर सही में देखा जाए तो इनसान कितना ज़ादा रेजिस्ट कर सकता है इन चीज़ों से जो नेगिटिविटी है उससे अपने आपको कितना रेजिस्ट कर सकता है वो 73% आज के दिन आपके ले रहेगा ऐसे समय में खास तोर पर जो भी इनसान मेडिटेशन करता है योगा करता है वो ऐसी के साथ में कोई ना कोई तरीके से अपने आपको और अपने परिवार को स्वस्त रखने के लिए या फिर मानसिक तोर पर रेलाक्स रखने के लिए मंदर जाता है तो उस इनसान के लिए आज का दिन अच्छा ही रहने वाला है उसको ये negativity छू भी नहीं पाएगी शुबरंग इसमें रहेगा आपके लिए प्यॉर वाइट कलर शुबंग रहेगा नमबर फो अब बात करते हैं मिथुन राशी की मिथुन राशी के लिए 8,000 का चंद्रमा है जो बॉंडिंग है यहाँ पर बॉंडिंग शब्द नहीं आएगा यहाँ पर यह शब्द आएगा जो आप कोशिश कर रहे हैं दूसरों को सिखाने की चाहे गर में स्वयम के बच्चे है अपने लाइफ पार्टन है छोटे भाई बहन है इन सभी के साथ में जो आप चीजें नई सिखाने की कोशिश कर रहे है या फिर इनकी जो दिंचरिया है उसको सुधारने की कोशिश कर रहे है वहाँ पर अस सफलता मिलेगी और जिसके कारण इरिटेशन और फ्रस्ट्रेशन आप में बिल्डप हो जाएगा और इस चीज का विसफोटक रियाक्शन देखने को मिल सकता है घर में तो इस पर सबसे पहले लगाम लगानी है आज के दिन स्वैम की हेल्थ को लेकर के ज़्यादा जागरुक रहना है बाकी सब जो करना चाहे करने दीजे आज स्वैम पर कॉंसेंट्रेट जादा करना है ऐसे समय में मंगलवार का दिन है ओफिस अगर जाते हैं तो ओफिस में जाकर के भी अगर आपकी टेबल पर गणेश प्रतिमा है तो सबसे बहतर नहीं है तो एक छोटी सी चीज बताता हूँ अगर आप एक दिन पहले देख रहे हैं मंगलवार से यानि कि सुमवार को अगर देख रहे हैं एक छोटा सा 4 x 4 cm के अंदर एक बॉक्स बनाईए उसके अंदर गोल सिक्के रखना चालू कीजे एक एक रुपे के दो दो रुपे के सिक्के रखना चालू कीजे इतना ताकि वो एक बेस बन जाए जिस पर आप गनेज जी की प्रतिमा को रखने ये प्रतिमा बना करके क्विक फिक्स है याद फिर कोई भी जो ग्लू होती है उससे इसको पूरा जोड दीजे अगले दिन जब आफिस में जाते हैं इससे अपनी टेबल पे रख दीजे जो भी नेगेटिविटी है जो भी प्रॉब्लम्स है चाहे प्रमोशन की बोलिए अपने कलीक्स के साथ में प्रॉब्लम बोलिए अपनी financial troubles की आप बात करें तो हर तरीके से आपको यहाँ पे एक relaxation देखने को मिल सकता है relief देखने को मिल सकता है और चीजें अपने आप आपकी तरफ होती भी नज़र आ सकती है शुबरंग ऐसे में रहेगा आपके लिए green कलब शुबंग रहेगा number two अब बात करते हैं करक राशीगी करक राशी के लिए 7th house का चंद्रमा है जन्तारा का साथ अश्ठक गवर्ग में ठरी two dots है overall 75% तक यहाँ पे positivity देखने को मिलेगी पर 7th house सिर्फ और सिर्फ आपके life partner को नहीं बलकि आपकी partnership को यानि कि business में जो partnership होती है उसे भी दर्ष आता है तो आज के दिन अपने partners जो है जहां पे आप business करते हैं उनके साथ में अच्छी bonding देखने को मिलेगी और एक तरफ से जो आप communication करना चाहते हैं कहीं ना कहीं पे कि मदभेत था मनभेत था किसी भी बात को लेकर के बहुत ही जादा आप दोनों के बीच में असमन जसिया देखने को मिल रहा था तो आज के दिन कोशिश कीजेगा कि एक कदम आप आगे बढ़ाए अपने आप जो भी problem है उसका solution ढूंड सकते हैं सुक सुवधाओं की भी प्राप्ति आज के दिन होगी जो मैं सोच करके निकला हूँ वो मैं पाकर के वापस घराऊंगा और ये चीज होगी जरूर overall काफी जादा excitement से भरा दिन काफी जादा good news से भरा दिन और काफी profit और success से पूरा दिन आपको आज के दिन गुजारने को मिलने बाला है शुबरंग रहेगा आपके लिए cream color शुब अंक रहेगा नमबर 6 अब बात करते हैं सिंग राशी की सिंग राशी के लिए राशी भाव से 6000 में चंद्रमा है अधिमित्र तारा का साथ और अश्ठक गवर्ग में शांदार 40 डॉट है overall situation यहाँ पे 100% positivity की नहीं 200 नहीं 300, 500 और 1000% की बात चल रही है यहाँ पे क्योंकि सूर्य ग्रहन का प्रभाव भी आपके लिए positive निकला शनी मारगी होने पर भी आपके लिए positive बन रहे हैं और यहीं पे आज के दिन मन का कारक याने की चंद्रमा ये भी positive है तो overall होना क्या है कर से मुक्ती, रोक से मुक्ती, दरदरता से मुक्ती देखने को जरूर मिलेगे और ऐसे समय में खास तोर पर body के अंदर और mind में नई नई चीजें आएंगी, नई नई कोशिशें करेंगे आप अपने business को, अपनी well being को, अपनी lifestyle को सुधारने की कोशिश और ज्यादा speed से आगे वठने की कोशिश होगी जो भी काम करेंगे जब तक अपने और अपनेों को साथ में लेकर के चलने की बात होती है यानि की लंबा चलना है, तो साथ में लेकर के चलो और जल्दी चलना है, तो अकेले चलो तो यहाँ पे हमें कोशिश करनी है की हमें लंबा चलना है तो ऐसे में अपने साथ वालों को लेकर के एक साथ सबका सुधार करते वे आगे बढ़ना है ऐसे समय में अगर आप सटा खेलते हैं, कसीनोस में जाते हैं, गैंबलिंग करते हैं तो ये भी आपके लिए एक opportunity सद हो सकती है, इसे भी आप profit आज के दिन जरूर कमा सकते हैं Family life अच्छी रहेगी, students के लिए भी काफी जादा अच्छा दिन बोलूँगा जो आप कोशिश हैं कर रहे हैं, जो आप learn कर रहे हैं, उसका real life experience, real life experiment आपको करने को मिल सकता है शुबरंग रहेगा आपके लिए bright yellow color, शुबरंग रहेगा number six अब बात करते हैं कन्या राशी की, कन्या राशी के लिए राशी भाव से 5th house में चंद्रमा है, जो मिले जुले प्रभाव देगा और यहाँ पर majority आपको दिखने को मिलेगा, कि अच्छे effects आपको मिलें सादक तारक असाद भी मिल जाएगा और श्ठक वर्क में 22 dots भी मिल जाएगे, overall situation यहाँ पर 77% तक आप बोल सकते हैं कि आपके लिए support की है ऐसे में जो यात्रा करने वाले हैं, यात्रा करने से पहले एक चोटी सी बात ध्यान रखें गुड़ खाकर के निकले, यानि कि जैसे जागरी बोलते हैं ये खाकर के आपको निकलना चाहिए, और ऐसे में अगर आपने अभी तक मेरे चाइनल पर गुड़ से संबंदित क्या-क्या उपाय हो सकते हैं अगर नहीं देखे हैं तो यहाँ पर जाकर के एक बार क्लिक जरूर कीजेगा इसके बाद में अगर आपके घर में लॉंग है तो चार लॉंग लेकर के बारोत पर रखनी बारोत होती है जो आपके गेट आपके घर के अंदर का पार और बाहर के पार को डिफरिंशियेट जो लाइन करती है उसे बारोत बोला जाता है उस बारोत पर चार लॉंग के दाने रख दीजे उनको कुचल करके फिर अपनी यात्रा पे निकल जाएए सुख़द यात्रा रहेगी जिस परपिस से आप यात्रा पे निकलें ये पूरा होगा यहीं पर अपना जो काम है उसमें भी सफलता आज के दिन देखने को मिलेगी फिफ्थ हाउस का चंदर मैं पर फिर भी बोल रहा हूं कि सफलता जरूर देखने को मिलेगी जो भी जैसा भी काम है, चाहे नौकरी करते हो, व्यापार करते हो, दुकान चलाते हो, शोरूम चलाते हो, इससे कोई फरक नहीं पड़ता ऐसे समय में जो नौकरी करने वाला इंसान है, उसको जरूर थोड़ा संभल करके रहने की बात आ सकती है यहाँ पर यह चीज पर धियान रखना है, कि आसपास के लोग क्या बातें कर रहे हैं, या तो फिर आपके खिलाफ जो शड़ियंतर रच रहे हैं उसके साथ में आपको बहुत ही जादा चौकरना रहने की जरूरत है, यह अब हाई टाइम आ गया है, कि आप यह समझ जाएं कि दोस्त कौन है और दुश्मन कौन है वरना बुरी तरीके से मूँ के बल गरने वाली जो बात होती है, यह आज के दिन देखी जा सकती है ऐसे समय में थोड़ा पेशिंस रखना है और इसी के साथ में हो सके तो सुभे सुभे जब ऑफिस जाते हैं तब गनेश जी का अगर मंदिर स्रास्ते में आता है तो वहाँ पे रुख जाए और नहीं तो घर से गनपती अथरवशीश का पाठ करते हुए या करके आप अपने घर से बाहर निकले शुबरंग रहेगा आपके लिए पिंक कलर शुबरंग रहेगा नमबर साथ अब बात करते हैं तुला राशी की तो तुला राशी के लिए राशी भाव से फोर्थ हाउस में चंद्रमा है और फोर्थ हाउस में हमेशा बताता हूँ नेगिडिव एफेक्ट ही देता है ऐसे में मित्रतारा का साथ मिलना और अश्टरक वर्थ में 26 डॉट्स मिलना ओवरॉल सिच्वेशन को आपके लिए यहाँ पर बना सकते हैं 67% तक सपोर्ट का पर अब मन का कारक जो है जो मन को खराब होना है या तफिर डिप्रेस होना है वो तो आज के दिन होता वाँ आप सुबह जल्दी उठें और उठते ही नहाद हो करके पूजा पाट करके अपने आफिस के लिए रवाना हो जाएं यह जो मैं टिफिन बनवा करके निकलूंगा या तफिर में नाश्था करके निकलूंगा अज इस चीज को शूर दीजे जितनी जल्दी हो सकता है दूसरे भी नजर आ सकती है जो आप बैग लेकर के चलते हैं या फिर जो आपके पास में फोन है कहीं पर मिस्प्लेस कर दिया इन सब परेशानियों से आज के दिन जूंजना पड़ सकता है यहाँ पे लोग आपको उतेज़ित करने की कोशिश जरूर करेंगे जाने की आप आप अल परेशानी जो है यह साजिश जो है या आपके अगेंस आज के दिन लोग करते हुए नजर जरूर आएंगे थोड़ा अपने आपको अपने रियाक्शन को और अपने दिमाग को ठंडा रखिएगा शुबरंग रहेगा येलो कलर शुबंग रहेगा नमबर वन अब बात करत के लिए 3rd house का चंद्रमा है संपत्तारा का साथ अश्टक वर्ग में 28 dots है overall situation 100% positive है 3rd house का चंद्रमा खास तौर पर investment के लिए जाना जाता है और ऐसे में संपत्तारा का साथ मिलना मतलब संपत्ती में वरद्धी होना तो चाहे अब investments कीजे शॉर्ट टर्म, लॉंग टर्म, NFC में, बिटकॉइन्स के अंदर जिसकों की बोला चाता है cryptocurrency इसी के साथ में share market में, commodity market में तो आज के दिन सोची समझी investment schemes जो है, ये आपको आज अच्छा मुनाफ़ा कमा करके दे सकती है कभी भी बोला जाता है, बड़े बुजर्ग बोल गए हैं कि घर में पड़ा हुआ पैसा सिर्फ और सिफ धूल खाता है वहीं पर ये जब पैसा बाजार में लगाया जाता है, तो अपने आप बढ़ता जाता है यही चीज आज के दिन आपके लिए भी है, घर में पड़ा हुआ पैसा जो धूल खा रहा है, उससे अब सही तरीके से सही जगे पर खोज करके आप निवेश करें सुख, सम्मान और प्रतिष्ठा भी आज के दिन देखने को मिलेगी और ऐसे समय में लोग आपको वियाईपी ट्रीटमेंट देते हुए नजर आ सकते हैं हेल्थ वाईज आज का दिन बहुत जादा बहतर रहने वाले हैं आईसे समय में घर में जो बच्चे हैं जो आपसे उमर में छूटे हैं यानि कि स्वयम के बच्चे ही अकेले संतान नहीं होती हैं भाई के बच्चे भी तो हमारे लिए हमारा परिवार हैं आप उनको भी करके उनके लिए जरूर आ सकते हैं और ऐसे में कोशिश कीजिएगा जो भी कराशी भाव से सेकेंड हाउस में चंद्रमा है शेमतारा का साथ अश्ठक गवर्ग में 26 डॉट से ओवरॉल सिच्वेशन यहां पे मैं आपके लिए बोलूँगा कि 67 परसंट आपके लिए सब बोट में हैं पर यहां पे मेजर जो प्रॉब्लम आपको देखने को मिलने वाली है सबसे पहले जगड़ा जो है चाहे आप मौकिक जगड़ा बोलिए जो की बातों से होता है दूसरा हाता पाई होता है तीसरा पैसों के कारण संपत्ती के कारण जो जगड़ा होता है विवाद होता है यह सभी आज के दिन आपके उपर हावी होते वे नजर आ रहे हैं कही न कहीं से कोई न कोई ऐसी बात छिड सकती है जिससे यह विवाद उतपन हो जाए जिसको बोलते हैं कि हवा में ऐसे खीच करके मैंने आज कोई विवाद खड़ा किया है यह आज के दिन होतावा नज़र आसकता हो ऐसे समय में चाहे आप zachовयम की life से बोलें पर बैट करके ऐसा लगता है कि ये तो बहुत कम है क्योंकि साथ में कोई ऐसा बैट गया है जो बहुत बड़ी-बड़ी हांके मार रहा है और ऐसे में खुद को और खुद के कॉन्फिडेंस को आप नीचे गिरतावा देखेंगे इस से आपको बच करके रहना है ऐसे समय में खास तोर पर मौसमी बिमारियां जैसे बूला जाता है वाइरिल फीवर हो गया डेंगू हो गया इन सब चीजों से आपको बच करके रहना है खासी की समस्या खास तोर पर आज के दिन बहुत जादा आपके साथ में होती भी नजर आ सकती है शुबरंग ऐसे में रहेगा आपके लिए पिकॉक ब्लू कलर शुबरंग रहेगा नब बनाई अब बात करते हैं मकर राशी की तो मकर राशी के लिए राशी भाव में ही चंद्रमा है अश्ठक वर्ग में भी 29 डॉटस है और प्रत्यारी तारा का यहां पे साथ देखने को मिल रहा है तो इसके कारण में आपको बोलूँगा कि 90% तक ही आज का दिन पॉस्टिव है क्योंकि प्रत्यारी तारा जो है वो आज के दिन negative effect देने के लिए जाना जाएगा तो ऐसे में होगा क्या अच्छे investment भी होंगे अच्छी चीज़ें भी करने को मिलेंगी कमाएंगे भी अच्छा और दामपति जीवन और पारिवारिक जीवन में भी हर चीज़ अच्छी होगी पर जो शुरुआत है दिन की याद फिर ये बोला जाए कि जो भी आप कोशिश शुरू करते हैं उसमें फर्स टाइम में कोई भी सीधी तरीके से accept नहीं करेगा बाद में जाकर कि जब आप उसको फोर्स करेंगे या फिर जब आप बोलेंगे तर्क वे तर्क करेंगे तब जाकर कि accept हो सकती है पर उससे पहले ये चीज़ें होती भी नहीं नज़र आएंगी इसके कारण थोड़ा patience रखें और irritate होने से खास तोर पर बचें वहन का सुक भी मिलेगा और अच्छे से चलाने का मौका भी मिलेगा अच्छे हाइवे पे जाएए अच्छी जगाहों पे चलाएए सीनिक रूट्स पे जाएए ये सबी चीज़ें करने को मिलेगी पर इससे होगा क्या आज के दिन जो भी जहां पर भी आप जाने वाले हैं जो भी यात्रा आप शुरू करने वाले हैं इस यात्रा से अगर बिजनस के लिए यानि की वियापार की तरफ से अगर आप ये यात्रा कर रहे हैं तो आपको जरूर आज के दिन बहतरी देखने को मिलेगी, व्रद्धी देखने को मिलेगी, अच्छी इंकम आज के दिन आपको देखने को मिलेगी, शुबरंग ऐसे में रहेगा आपके लिए खाकी कलर, याने के लाइट ब्राउन कलर, शुबरंग रहेगा नमबर 9, अब बा पूशिश हो सकती थी पर दुरभाग्य वश्पून ये बोलना पड़ रहा है कि सिर्फ वसर दस परसंट का ही सपोर्ट है ऐसे में रेमेडी भी में आपको जरूर दूँगा कि इस दस परसंट को कैसे 100 बना सकते हैं तो पूरा सुन जरूर लीजेगा सबसे पहले होना क्या है 12th house का चंद्रमा है नींद पूरी ना होना नींद ना होने के कारण फ्रस्ट्रेशन होना इरिटेट होना सुबह सुबह ये चीज़ें देखने को मिलेगी जो भी सबसे पहला चहरा दिखा सुबह सुबह उसी पर आज के दिन पूरा गुसा निकल जाए ये चीज़ें देख कोई कुछ पूछ ले कि क्या हुआ है सिर यहां से दर्द हो रहा है दिल यहां से दुख रहा है हाथ यहां से दुख रहा है पूरी बाड़ी में कहीं ना कहीं पे कोई ना कोई दर्द परेशान कर रहा है और ये सिर्फ और सिर्फ आज के दिन 12th house के चंद्रमा के कारण ही आ ऐसे में अपने काम से भी हाद धोना आज के दिन, याने के काम पे ना जा पाना, सैलरी का, इंकम का लॉस होना और दूसरी तरफ, डॉक्टरों के चकर काटना, या तफिर फिजूल खर्ची करना, ये आपके लिए नेगेटिव फाइनाशिल स्टेटमेंट बना सकता है आज के लिए आज के दिन, महिलाओं से खास तोर पर चाहे घर की है, बाहर की है, वर्क प्लेस की है, या फिर आपके लिए जो काम करती है तो उन से बहुत सोच समझ करके बात कीजिए का, कितना भी गुसा है, कुछ भी इरिटेशन है, उन पर मत निकालिए चाहे आप आदमी है या औरत, दोनों के लिए ही ये बूर रहा हूँ, कि महिलाओं से औरतों से आज के दिन बहुत बहुत ज़ादा धियान रख के बात करनी है, चाहे सामने वाले ने, यानि कि जो सामने महिला है, उसने बहुत बड़ी गलती कर दी है, इस से लास भी आपक पर आपका कुछ भी कहना आपको लीगल ट्रबल में आज के दिन दाल सकता है, तो इसके लिए थोड़ा सोच समझ करके काम करें, अब बात आती है रेमेडी की, तो रेमेडी के तोर पे हम क्या कर सकते हैं, सबसे पहले सुबह उठते ही, अगर घर में शिवलिंग है, चाहे आपके पास में सिल्वर का है, यानि कि चांदी का बना हुआ है, स्फटिक का है, या पारत का, इन तीनों में से कोई भी शिवलिंग घर में होना अपने आप में शुपता और संपनता का प्रतीक बनता है, अगर है, तो आज के दिन सुबह उठते ही, सबसे पहले शिवजी क अभिशेक करें, अगर ऐसा नहीं कर सकते हैं, तो दूसरा जो आप्शन है, वो है आज के दिन ओम नमशिवाय और महामृत्यूंजे स्तोत्र का पाठ करना, तीसरा उपाए, आज के दिन ये रहेगा कि पीछ रंग जिसे बूला जाता है, उस रंग का रुमाल या फिर ऐसी क कारगर उपाए, नेगेडविटी से बचना है, अपने आपको पावर में भी रखना है, तो एक लाल रंग का रेशमी कपडा लीजे, उसमें छोटी से अगर चांदी की कोई भी अंगूटी है, आपके पास में यादफर चांदी का टुकडा है, उसे रख दीजे, एक सुप पूरे को बांध लीजे, और इस चीज को आज के दिन अपनी जेब में रख करके फिर काम पे निकलिए, काफी हद तक जो नेगेडिविटी है, जो इतनी सारी समसे हैं, मैंने आपको बताई हैं आज के दिन, इन सब से बहुत बहुत जादा आज के दिन आपको अच्छी जानकारी मिल जाना, अच्छे लोगों से मिलना, पावरफुल, इंफ्लुएंशिल और वेल टू डू, यहाँ पे इसका मतलब यह होता है, जो स्वैम के लिए बहुत अच्छा कर रहे हैं, अच्छे से कमा रहे हैं, परिवार का पूरी तरीके से साथ और सपोर्ट और प्यार मिलता है, उनके लिए कुछ बहतर भी कर रहे हैं, अपने समाज को भी कुछ आगे बढ़ाने की कर रहे हैं, तो ऐसे लोगों से मिलना, उनका सपोर्ट पाना, और कही ना कहीं पर जो उनकी एक्सपर्टीज है, जो वो काम करते हैं, उसका आपको एक्सपीरियंस म मिलेगा, रिकवरी देखने को मिलेगी, ऐसे समय में खास तर पर ये शीज़ जरूर बोलूँगा, कि अपने परिवार वालों का साथ और प्यार दोनों मिलेगा, और दूर दूर से रिलेटिव आज की दिन घर आ सकते हैं, पर ऐसे समय में जो आपके अगेंस्ट खड़े हो जो आपके शत्रू है, कॉंपटिशन है, उन लोगों से परिशान नहीं होना है, एक बार फेस टू फेस मुकाबला जिसे बोलते हैं, कॉंपटिशन बोल लीजे, या तो फिर सीधे तरीके से सामने खड़े हो जाना कि क्या कर सकते और क्या नहीं कर सकते, अभी बात कर लेते इस बात की गारिंटी है, वैसे समय में, आज जो भी यात्रा करने वाले हैं, खास पर जो भी यात्रा अपने व्यापार के तर्पे करेंगी आप, बिजनिस के लिए करते हैं, इंकम कमाने के लिए कर रहे हैं, उसम poses आज किदिन शानदार वद्धी देखने को मिलेगी, इसस से ज्यादा बहतर रिस्पॉंस आज के दिन आपको देखने को मिलने वाला है शुबरंग रहेगा आपके लिए ब्राउन कलर शुबरंग रहेगा नबर टू ये तो हुई बात आज के राशिफल की आई ये बात करते हैं आज के विशेश उपायकी की शुरी कृष्ण ने बिना मांगे द्राउपदी की सहायता क्यों नहीं की थी जुए में पांडवों ने द्राउपदी को भी दाव पर लगा दिया पांडव इस बार भी हार गए और दुर्योधन ने भरी सबा में द्राउपदी को निर्वस्त्र करने का आदेश दिया दुशासन इसे निर्वस्त्र करने लगे और द्राउपदी ने उस अवसर पर उपस्तित सभी लोगों से इस अनाचार के विरुद आवाज उठाने को कहा पर सब चुप थे धर्मराज युदिष्ठिर, गांडवधारी, अरजुन, गदाधारी भीम सभी ने कुछ भी करने में अपनी असमर्थता प्रकट की थी और वे मात्र सिर नीचे किये मुकदर्शन बने रहे बिश्म पितामा जैसे वरिष्ट और ज्यानी व्यक्ति भी मौन सादे रहे इससे बड़ा अधर्म क्या हो सकता है सब और से निराश द्रौपदी ने कृष्ण भगवान को पुकारा तो एकदम अद्रश्य सहायता हुई द्रौपदी की लाज बज गई इस घटना के कुछ समय बाद द्रौपदी ने श्री कृष्ण से पूछा कि भाईया आप तो कहते हो कि भक्त जो है उन पर कोई भी विपत्ती आ जाए तो उसे दूर करने को मैं स्वयम तुरंत दोड़ा आता हूँ फिर उस समय में आप इतने विलंब से क्यों आये थे कि आपको मेरी व्यदा चिंतित नहीं की थी तो श्री कृष्ण ने भी द्रौपदी को बहुत उच्छित यहां पे उत्तर दिया श्री कृष्ण जी ने बोला कि द्रौपदी मैं था तो नहीं पर तू तो ग्यानी विरागी भीश्म दनुर्धारी अर्जुन गदादारी भीम और धर्म राज युदिश्टिर काई समरण कर रही थी उन्हीं को समर्थ समझ रही थी तो उन्हीं से तू आशा भी लगा रही थी तो मैं क्या आता? पर जैसे ही तूने मेरा नाम लिया, जैसे ही मेरा समरण किया, मैं वहाँ पे उसी वक्त पहुँच करके तुझे और तेरी लाज को बचा लिया हमेशा ध्यान दीजेगा, आपके इस जीवन में जब कोई समस्या होती है, जब कोई परेशानी आती है आप अकसर उन लोगों को सबसे पहले देखते हैं जो आपके आसपास में हैं और अकसर जो आपको परेशानिया हो रही हैं उसके लिए जिम्मेदार भी वही लोग हैं जो आपके आसपास में हैं ऐसे समय में इनसानों को नहीं देवताओं को यानि की भगवान को याद करना चाहिए कैसी भी सिच्वेशन हो कैसी भी परेशानी हो जब इनसान अंदर से ठोस हो जाता है अपने आप में शमता ढून लेता है अपनी काबिलियत पर भरोसा करता है तब जाकर कि श्री कृष् सदेव सुखी रहे, संपन रहे, सुरक्षित रहे घर में बड़े भूड़ों का साथ और आशिरवाद हमेशा आपके साथ में बना रहे जैश्री राम एवं जैन झम सनब पके साथ में जैश्री रहे साथ में बनसे पidar गता हमेर इन रहे हमाँ में इन VII जैश्री रहे